नमस्कार दोस्तों और टीटी त्यारी चैनल में आप सभी सात्यों का फिर से एक वार स्वागत है सात्यों आप सभी के लिए लगातार प्रियासरत हों और आप सभी बिहार में शिक्षक बनना चाहते हैं इसके लिए प्रियासरत है और बहुत ज़्यादा परिशान चल रहे हैं रात रात को आप सो नहीं पा रहे हैं क्योंकि आप सभी को शिक्षा विभागने और BPSC के अध्यक्ष महोदै जी अतुल प्रसाद जी ने एक तरह से देखा जाए तो फसा दिया है आप बोलेगा कि कैसे आपको फसा दिया है को आप जानते हैं कि आप बिहार शिक्षक बहाली जो चल रही है BPSC के माध्यम से उसमें आपने परिक्षा दिया है लेकिन आपका परिणाम नहीं आया है लेकिन केकी पाठक जी उनको यह नहीं पता है कि परिणाम अभी तक घोषि नहीं किया गया है शिक्षाइभाग की तरफ से लेटर पे लेटर जारी कर रहे हैं ट्रेनिंग को ले करके और मानिये मुख्यमंत्री जी के द्वारा दो नुवंबर को न्यूकती पत्र दिया जाएगा इसको ले करके क्या आपर मुक्य सचिब केके पाठक जी को ये पता नहीं है कि बिहार लोग सेवा आयोग की तरफ से जो उस दिन रिजल्ट की घोशना की गई वो धरातल पर रिजल्ट अभी तक नहीं आया है और जो रिजल्ट आया है उसमें तुरूटी है क्या केके पाठक जी को पता नही यह क्या खेला चल रहा है क्योंकि आप सभी बहुत ज़्यादा परिशान चल रहे हैं आप सभी का कुछ महत्वापुर्ण प्रशन है उसका जबाब मैंने सोचा कि वीडियो के माध्यम से ही दूँ कई सातियों का कहना है कि सबसे पहले नियोजित शिक्षक को जो यहाँ पर मेधन करने के लिए और उनके लिए वीग्यापन में लिखा हुआ था कि अलग से किया जाएगा कुछ तो क्या क्या जा रहा है नियोजित शिक्षक के लिए नियोजित शिक्षक यदि फ्रेस रिक्ती पर आएंगे तो उनकी सीड़ फिर से खाली रहे जाएगी तो ऐसी बहाली का क्या मतलब है सरकार एक तरब धिनोड़ा पिट रही है कि मैंने 1,80,000 या 1,75,000 से ज्यादा या 1,70,000 हमने बहाली की लेकिन यहाँ पर 50,000 नियोजी शिक्षक जो है वो क्वालिफाई कर रहे हैं 50,000 से ज्यादा जहां तक हमें जानकारी मिली है कि 50,000 से ज्यादा नियोजी शिक्षक ही मेरिट लिष्ट में आ रहे हैं तो आप बताईए कि जब 50,000 सीट नियोजी शिक्षक ही ले लेंगे तो उसमें से कितना बचेगा जैसे कि एक लाख 23,000 की बात की गई थी एक लाख 22,000 की बात की गई है कि टोटल रिजल्ट में देने जा रहा हूं और उसमें से 50,000 आप घटा दीजिए तो सिर्फ 80,000 बहाली हुई पचास से प्रतिसत भी बहाली नहीं हुई तो सरकार को विभाग को इस बात की बात मतलब ध्यान नहीं है कि नियोजी शिक्षक को हम फिरस बहाली करने जा रहे हैं और उनकी सीट फिर से खाली हो जाएगी तो शिक्षक अभियर्थियों का मांग है कि भाई नियोजी शिक्षक जो परिक्षा दिये हैं और पास कर रहे हैं तो उनको अपने ही सीट पर राज्यकर्मी बनाया जाए या ये बिपीएस्टी के माध्यम से जो भी स्किल दिया जा रहा है जैसे बाली की प्रक्रिया की हम जिस seat पर हैं, उसी seat पर हम आगे बने रहे हैं। कई साथ ह में हम रहे कह 시 स्बाति हएं हम तो ट्रांसफर के लिए धीये थे परिक्शा, आरे भईशा अस्तान अंतरण के लिए जो आप परिक्शा दिये थे, तो यह असतान अंतरण की परिक्शा नही थे, अस्तान अंतरन के लिए हम लोग प्रियास कर रहे हैं और वो प्रियास सफाल भी होगा लेकिन अभी किसी को नौकरी लग जाएगी ये कितनी अच्छी बात होगी उनके घर में दिया जलेगा खुशी होगी आप इस बात को नहीं जानते हैं तो विवाग से निवेदन है, सरकार से निवेदन है कि निवजी शिक्षिकों को फ्रेस सीट पे न लाया जाए उनको अपने ही सीट पर राज्य कर्मी मानते हुए या जो भी आप अभी BPSC के माध्यम से परकिरिया कर रहे हैं उसी परकिरिया के अधिन उनको रखा जाएं, दूसरा प्रशना आपका ये है कि ये जो ट्रेनिंग की बाते चल रही है और मुख्यमंत्री जी द्वारा जो न्युक्ति पत्र दिया जाएगा तो रिजल्ट तो पहले जारी कर दिया गया, और अभी तक आपके बीच में रिजल्ट आया नहीं, ट्रेनिंग से पहले आपको न्युक्ति पत्र नहीं दिया जाएगा तो कुछ साथी का कहना है कि हम जुनियर जो हो जाएंगे, वो किस के बज़से होंगे, क्योंकि अप्राहन और पुडवाहन में भी जुनियर हो जाता है, एक दिन जैसे योगदान हम लोग करते हैं, तो जो पुडवाहन में करेगा, वो सिनियर रहेगा, जो अप्राहन में क भड़ेंगे या BPSC के अध्यक्ष मोदाज जी अतुल प्रसाद जी भड़ेंगे तो इसको लेकर भी हम लोग केस करेंगे इसको लेकर भी हम लोग लड़ेंगे कि जब रिजल्ट एक दिन प्रकाशित कर दिया गया तो हम सभी के बीच में क्यों नहीं आया और यदि ट्रेनिं ही कराना है के के पाठक जी को तो सू बेवस्तित बेवस्ता क्यों नहीं कर रहे हैं पचीस हजार का भी ट्रेनिंग होगा पचीस का फिर ट्रेनिंग होगा पचीस हजार करके ट्रेनिंग होता रहेगा नियुक्ति पत्र मिलता रहेगा तो यह कितने चड़नों में बहाली की चलेगी और कितने चड़दोम यह निक्ती पत्र बाटेंगे किसी भी बहाली का निक्ती पत्र एक दिन ही बाटा जाता है पूरे जितने भी विग्यापन में मतलब सफ़ाशुरा भियरती होते हैं उनका निक्ती पत्र का डेट जो है वो एक ही होता है और योगदान करने की यदि बात रही तो उसी न्युक्ति पत्र में लिखा होता है कि पंदर दिन में आप योगदान कर सकते हैं कोई भी पंदर दिन का इंतजार नहीं करता है तुरंट जाकर के योगदान कर लेता है क्योंकि सिनियर और जुनियर का फैदा उसको मिलता है पांस दिन, साथ दिन, दस दिन लग गया, ये क्या प्रकीरिया है सभी का दिखना चाहिए ये नियम है और आपका एक प्रस्ण ये भी है कि ये जो result दिया गया है उसमें एक seat पर देना था जो अभियर्थी चाहते थे उनको एक पर देना था 10 प्लस 2 में ही जाना चाहते थे तो उनको 10 प्लस 2 में ही देना था और दूसरा जो है वो 9 टेंथ में जाना चाहते थे तो 9 टेंथ में ही देना था 1 to 5 में जाना चाहते थे तो 1 to 5 में ही देना था क्योंकि एक नंबर पर उनने वही रखा था और यदि उनका उस विशाय में बहाली नहीं होता तब दूसरा देखा जाता तो यहाँ पर आपने सब को रिजल्ट दे दिया आपने विज्यापन का खुद क्या किया है अब हेलना किया है तो इसको लेकर भी आप परिशान है आप परिशान मत हो ये शिक्षक अव्यर्तियों का कहना है कि सेकेंड मेरिट लिस्ट भी जारी होना चाहिए क्योंकि वन टू फाइब में बहुत ज़्यादा हमारे ऐसे साथी है जो पेडिंग वाले है जो सीट एड दिये लेकिन सफल नहीं हो पाए कोई डिये लेड में एक विश्याय में फेल हो गया है तो उनका रिजल्ट जो आपने प्रकाशित कर दिया है उस सीट पर दुबारा से जो है वो कौंसलिंग होनी चाहिए उस सीट का मेरिट लिस्ट अलग से होना चाहिए ये मेरा प्रशन नहीं है ये बिहार के तमाम शिक्षा का वियर्थियों का प्रशन है और मांग है एक मांग आपका और है कि कुछ बीएड बाले साथी का भी रिजल्ट उसमें मिश्टेक से हो गया है तो ये सब गलती जो हुई है वो सीट खाली नहीं जानी चाहिए उसके उपर में भी किसी न किसी का होना चाहिए और आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे बिहार सरकार द्वारा शिक्षन प्रशिक्षन के संबंद में ये फॉर्म भराया जा रहा है और प्रशिक्षन चल रहे है जोर सोर से लेकिन रिजल्ट कहा है result आएगा तभी न कोई prescription करेगा इसमें सब कुछ दिया हुआ है सब कुछ यहाँ पर भड़ना होगा last में देखिए योगदान पत्र BPSC प्रविश पत्र एवं आधार काड़ की स्वाव पर्मानी छाया प्रती सनलंगन करे योगदान पत्र यहाँ पर कह रहा है कि यहाँ पर देने के लिए और यह प्रविशनल योगदान पत्र दिया जा रहा है वो फाइनल योगदान पत्र नहीं है यह कौन सा नियम आ गया भाई योगदान पत्र भी दो तरह का प्रविशनल अलग और फाइनल अलग तो आपका मांग ये है कि ऐसा नहीं होना चाहिए था एक साथ रिजल्ट, एक साथ ट्रेनिंग, एक साथ सभी को नुक्ति पत्र और एक साथ सभी अपना जाते विद्याले में योगदान करते अब कई साथ ही का कल फोन आ रहा है जो नियोजिस शिक्षक हैं उनका कहना है कि देखिए मैं पहले से ही 6-8 में हूँ, 1-5 में मैंने परिक्षा दिया और हमको दूर भेज दिया गया है अब दूर में ये लेटर आता है कि च्वैस नहीं दिया जाएगा विद्याले का सबसे पहले सुदूर भेज दो जहां पर वो जाना नहीं चाहता है तो सुभावी कै कोई नहीं जाएगा, तो वो भी सीठ खाली रह जाएगा तो ये किस प्रकार की सडियंत्र जो है वो चल रही है शिक्षा विभाग और BPSC के बीच ये किसी को पता नहीं चल रहा है आज भी रिजल्ट उनको प्रकाशित कर देना चाहिए, किसी भी हालत में अब क्यों नहीं कर रहे हैं, इसकी वज़ख कोई नहीं पूछ रहा है शिक्षा विभाग BPSC से पत्र के माध्यम से क्यों नहीं पूछ रही है कि जब आपने परिणाम घोशित कर दिया और सभी लेटर में, यही लिखा जाता है कि आप अवगत हैं कि बिहार लोग सेवा आयोग विद्यालेश शिक्षक परिणामों की घोशना जो है वो कर चुकी है कि पाठक जी को यह पता नहीं है कि सभी विशयों का रिजल्ट अभी तक BPSC ने घोशित नहीं किया है तो कैसे इस लेटर में इन्होंने लिख दिया है कि परिणामों की घोशना कर चुकी है अभी भी तेरा विशय का रिजल्ट देना है उनको दश विशय है माध्यमिक में और तीन विशय है आपका उच्चे माध्यमिक में और इधर ट्रेनिंग की तयारी चल रही है धराधर मन्ये मुख्यमंत्रे श्री नितिस्त कुमार जी न्युक्ति पत्र देंगे दो नुवंबर को गांधी मैदान में उसकी तयारी चल रही है तो शिक्षक अव्यर्तियों का कहना है कि इस बात को संग्यानले शिक्षा विभाग कि अभी तक रिजल्ट जारी नहीं किया गया है और ये टुक्रे टुक्रे में जो ये न्युक्ति पत्र बाटेंगे ये भी कहीं से उचित नहीं है यहाँ पर सिनियर और जुनियर की बात हो जाएगी किसी भी विग्यापन का न्युक्ति पत्र एक ही तारिक में बटनी चाहिए और ये उसका नियम है एक ही दिन रिजल्ट प्रकाशित होना चाहिए और नियोजी शिक्षक को उनकी अपने ही पद पर छोड़ देना चाहिए उनको फ्रेश बहाली में नहीं लाना चाहिए आप यहाँ पर बात करेंगे फिर 9-10 वाले जो 6-8 में है वो 9-10 में आये हैं वो कैसे होगा तो 9-10 में अपना जाएंगे लेकिन और बहुत सारे शिक्षक हैं 1-2-5 के और 9-10 के 11-12 के जो नियोजी शिक्षक हैं और उनने परिक्षा दिया है और उतिर्ण किये हैं और राज्य कर्मी बाला लेटर भी जो निकला है उसमें कहा गया है कि परिक्षा लिया जाएगा तब आपको राज्य कर्मी बनाया जाएगा तो भाई इसी परिक्षा के आधार पर उनको राज्य कर्मी आप बनाईए कम से कम अपने सीट पर उनको रहने दीजिए और ये जो नई सीट है उसको बचा के रखिए जो और हमारे बिहार के तमाम श्रिक्षक अब्यर्थी परिक्षा दिये हैं लाखो लाख उनको मुका दीजिए क्योंकि रोजगार तो सब को चाहिए भाई शीट खराप नहीं होनी चाहिए ये मांग है बिहार के तमाम श्रिक्षक अब्यर्थी का और यदि ऐसा आगे होगा, तो फिर आगे वो लोग रास्ता आपना ढोंड रहे हैं, फिर उनको कोई रोक नहीं सकता है, और वो अपने मर्जी से कुछ नहीं करेंगे, आपके विज्यापन के आधार पर ही आगे बढ़ेंगे, जो आपने अपने विज्यापन में लिखा है, क्योंकि पदाधिकारी का मतलब होता है व्यवस्था को सुव्यवस्थित करना, ना कि व्यवस्था को बिगारना, और आज कल आप देखी रहे हैं, जैसे लग रहा है कि केके पाठक जी लंदन में बैठे हैं, और अतुल प्रसाद जी जो है वो भारत में बैठे हैं, इतनी दूड़ी, किसी को पता नहीं कि क्या चल रहा है, एक पदाधिकारी निकाल रहे हैं कि धराधर ट्रेनिंग करवाईए, और दूसरे पदाधिकारी रिजल्टे नहीं निकाल रहे हैं, तो इस बात को भी संज्यान में लेना चाहिए शिक्षाविवाग को रातो रात किसी भी हालत में result प्रकाशित होनी चाहिए सभी विशायों का तो साथियों आपका आवाज हर समय बुलंद करता हूँ करता रहूंगा और टी टी त्यारी चैनल के माध्यम से बस आप लोग एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए उसमें कुछ नहीं जा रहा है इतना आपके लिए प्रियास कर रहा हूँ तो एक चैनल सब्सक्राइब करना क्या बड़ी बात है और बेल एकन की बटन दबा लीजिए यहाँ पर एक जूटता दिखनी चाहिए मैं इसलिए ये बात कह रहा हूँ आवी के लिए इतना ही इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेयर कीचिएगा